Survival series episode 5+1। हाय, सो आज मैं बनाने वाला हूँ एक ultimate villager trading hall. Yes, इसीलिए अपने अल्टीमेट मोड में आ गया हूँ मैं। तुम लोगों को याद होगा पिछले एपिसोड में मैंने वुडन फार्म बनाया था, वहां पे वो वाला फार्म देख लिया। अब आगे सुनो ना, इसी फार्म से लकड़ी लेके मैं अपने ट्रेडिंग हॉल को बनाने वाला हूँ। अब देखो घर भी लकड़ी का है, सो वो उससे मैच करना चाहिए, सो इसीलिए मैंने प्रीवियस एपिसोड में इसको बनाया था। एंड ये काम बहुत अच्छे से कर रहा है। बहुत सारे मॉस ब्लॉक के कण तो यहाँ पे गिर जाते हैं, इनको कलेक्ट करके भी मैं अलग से बोन मिल बना सकता हूँ। ये हुआ एक और TNT blast, लकड़ी आ रही है। Let's see इस फार्म ने अभी तक, ओ इतने सारे काफी हैं, काफी नहीं है ज्यादा है, बट मेरे को यहाँ से सिर्फ ओक लॉग मिलने वाली है। लाइक मेरे को बर्च एंड स्प्रूस भी चाहिए होंगे, बट पेड़ नहीं काटते हैं। हैशटैग पेड़ बचाओ खाना खाओ, इस हैशटैग को जनहित में जारी कर दिया गया है एडन नगर की। सो that's why मैं और पेड़ नहीं काटने वाला, इसलिए मैं एक और सिंपल सा ट्री फार्म बनाने वाला हूँ जो बर्च एंड स्प्रूस दोनों के लिए काम करेगा। बाय the way मैं एक जायंट ट्रेडिंग हॉल बना रहा हूँ, सो बहुत सारे विलेजर्स की जरूरत है। Let's see मेरे पॉपुलेशन फार्म में कितने हैं। वाह, इतने सारे विलेजर, टोटल 20-30 तो होंगे ही, बट मेरे को चाहिए 56 विलेजर्स। सो इन दोनों को टोटल 56 भोग बनाने हैं, ब्रेड देने पड़ेंगे इन लोगों को। भाई वीट तो मेरे पास दोनों कोनों में होगा पड़ा है, बट you know जो इसका ये रेडस्टोन सिस्टम है ये अच्छे से वर्क ही नहीं करता। लाइक देख रहे हो सिर्फ एक लेयर की खेती उड़ाई है, जस्ट because ये पानी इधर कनेक्ट हो जाता है। तो भी मैं क्या सोच रहा हूँ, लाइक वो एक विलेजर आता है ना जो मजदूरी करेगा यहाँ पे, सो मैं वैसा एक विलेजर एक कोने में लगा दूंगा। Then मेरे को सीड लगाने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी, वो खुद ब खुद सारे काम करके चेस्ट में खाना डालेगा। अभी तो इनको हाथ से ही तोड़ रहा हूँ मैं, मिलते हैं थोड़ी देर बाद। सो यार मैंने बहुत सारे वीट्स ले लिए हैं एंड मेरे सारे ब्रेड्स रेडी हैं। लो भाई खाओ इनको, ये सब एडवांस है तुम लोगों का, बाद में और मिलेगा। भाई नीचे भी गिरा दिए इन लोगों ने। चलो मैं चलता हूँ यहाँ से, बाद में आऊंगा। लो मेरी तरफ से और ले लो, अच्छे लड़के हो दोनों। ना मुझे और भी काम करने हैं, let's go. अबे वेट, मेरे वुड फार्म में आग लग गई है, मेरी रेडस्टोन मशीन गर्म हो गई थी क्या? मुझे कुछ करना पड़ेगा। पानी का तो यूज मैं कर नहीं सकता हूँ, वरना पूरी मशीन खराब हो जाएगी। ओके फाइनली आग तो बुझा दी है मैंने, बट 2022 की इस एडन नगर त्रासदी ने मेरा बहुत नुकसान कर दिया है, पूरे 3 लाख करोड़ का नुकसान हुआ है। नाउ चलो बनाते हैं अदर लकड़ी इसके फार्म। बाय the way लकड़ी के सैंपल्स तो मुझे इधर से मिल जाएंगे, बट पहले मेरे को यहाँ पे एक प्लेटफॉर्म बनानी है। चल हट। नाउ मैं इसको डर्ट से बनाने वाला हूँ एंड यहाँ तक I guess ये ठीक रहेगा। I need more dirt. आ जाओ सब, मिलता हूँ तुम लोगों से 2 मिनट बाद। ओके सो मेरी डर्ट की प्लेटफॉर्म रेडी है। नाउ मेरे को बहुत सारे कोबल स्टोन चाहिए होंगे, 2-3 पिकैक्स बना लिए मैंने, इतना स्टोन I guess काफी है। नाउ मैं यहाँ से बिल्ड करना शुरू करूंगा। 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 17, I guess इतने काफी है। नाउ इस साइड में मेरे को 17 ब्लॉक्स लगाने हैं एंड ये डन। Now इसके अंदर मेरे को ऐसे डर्ट को भरना है। वेट, मुझे इसको ना डबल करना पड़ेगा because मैं पानी में भरने वाला हूँ। इसके ऊपर बहुत सारी डर्ट मैंने लगा दी है। Now let me check, पानी डालूंगा तो वो कहाँ तक आएगा? लाइक ओके यहाँ तक आ रहा है पानी। नाउ यहाँ पे होपर एंड चेस्ट लग जाएगा। वेट, पहले इसकी पूरी शेप बना देता हूँ एंड ये फाइनली कंप्लीट हो चुका है। नाउ मैं इसको डर्ट से भर देता हूँ।
तो इसके बीच में जाएगी एक लाइन। ओके, पानी तो मैं यहाँ से ही ले लूँगा। वेट, सही है। ये वाटर बकेट जाएगी यहाँ पे, यहाँ से लेना है यहाँ पे जाएगा, ये जाएगा यहाँ पे, ये जाएगा यहाँ पे। डन, एक साइड का काम हो गया मेरा। एंड ये हो गया इधर वाला भी। नाइस। Now लकड़ी इस पानी के फ्लो के साथ यहाँ पे आएगी एंड यहाँ पे भी एक पानी का फ्लो होगा। सी यहाँ पे एक बकेट और डालनी पड़ेगी एंड ये गया यहाँ पे। नाउ मैं एक बकेट डाल सकता हूँ। अभी एक होपर एंड डबल चेस्ट लगेगा। नाउ मान लो ये मेरी लकड़ी है, ये यहाँ से जा रही है। ओके, परफेक्ट सिस्टम बनाया मैंने। इस डर्ट की जगह जाएगा एक होपर। तो ये गया मेरा होपर। Now in dirt की जगह यहाँ पे चेस्ट लगेगा। सो ये गई चेस्ट, डन। अभी इसके ऊपर पेड़ों को उगाने के लिए एक प्लेटफॉर्म चाहिए। ओके, I guess इतनी बड़ी ठीक रहेगी, बस पेड़ ही तो उगाने हैं मुझे। नाउ मेरे चेस्ट में I guess saplings तो रखी होगी, let me check. या 3 है एंड बोन मील तो अनलिमिटेड है भाई। Now in sapling को पास में प्लेस कर देना है एंड then इनको खिलाना है बोन मील। ये ले, ये ले। ओ एक बड़ा हो गया, तू भी बड़ा हो जा। एंड यस, now मैं एक्स बनाने जा रहा हूँ because इसको माइन करना है। एंड ये थर्ड एक्स, इतनी काफी है। Let's go. Okay done. अभी ये ट्री लीव्स अपने आप टूटती रहेंगी एंड सैपलिंग्स मुझे चेस्ट में मिलते रहेंगे। एंड then मुझे फिर से बोन मील करना है। इजी पीजी। दो सैपलिंग्स दो बार आ गए भाई। तो ये गए सैपलिंग्स। लो खाओ बोन मील। अबे आ निकल बाहर। ओह बच गया। अबे सिर्फ एक बड़ा हुआ था, ले तू भी हो जा भाई। ऐसे तो मुझे बहुत सारी लकड़ी मिलने वाली है। अभी ये लीव्स टूटेंगी, मुझे फिर से सैपलिंग्स मिलेंगे। इतने बड़े पेड़ के लिए मुझे सीढ़ीदार टेक्निक का यूज करना पड़ रहा है। थोड़ी बहुत ज्यादा देर बाद अभी मैं और माइंड नहीं करने वाला, I guess इतने तो बहुत होंगे। अभी मैं सोने जा रहा हूँ। Then कल बर्च के सैपलिंग्स लाने हैं मुझे। ओके let's go. उस तरफ पक्का बर्च के पेड़ होने वाले हैं। सी यहाँ पे बहुत सारे पेड़ हैं, मुझे जस्ट 3-4 सैपलिंग चाहिए। अबे एक तो ऐसे ही मिल गया, एक के अलावा बोर मिल ही नहीं रहे हैं। I guess 5 enough होंगे। Let's go. Okay I am here. And ये गए मेरे 4 सैपलिंग। बोन मील खत्म हो गई है भाई, कोई दिक्कत नहीं है, वैसे मेरे पास अनलिमिटेड है। Let's see hopper में क्या है। नाइस, चलो उगाते हैं सफेद पेड़ों को। ओके माइन करते हैं, चलो डन। Now let's see मेरे को कितने सैपलिंग्स। अबे एक ही मिला है, खैर अभी पत्तियां बची हुई है। तुम लोगों से बहुत देर बाद जल्दी मिलूंगा। ओके सो सी अभी मेरे पास दोनों टाइप की लकड़ी आ चुकी है। सो now मेरे पास सारा सामान आ चुका है। अभी मैं सोच रहा हूँ अपना ट्रेडिंग हॉल इस तरफ बना लूँ, लाइक इधर घर के साइड में भी हो जाएगा एंड अच्छा भी लगेगा। जस्ट मेरे को इस पूरी जगह को फ्लैट बनाना है। मुझे सीरियसली बहुत सारी डर्ट चाहिए। खैर मेरे पास एक चेस्ट भरा पड़ा है पूरी डर्ट का, बट सीरियसली इसमें बहुत टाइम लगने वाला है। अभी थक गया भाई मैं तो, इतना सारा और करना है अभी। इस तरफ का एरिया थोड़ा ज्यादा ऊपर है, लेवल में करना पड़ेगा। अबे वेट, ये लेवल में है भी या नहीं? मुझे यहाँ से डर्ट लगा के चेक करना पड़ेगा। बाय the way वो तो देखो लेवल में है, 1 घंटे बाद मिलता हूँ। ओके बहुत सारा काम हो चुका है मेरा। See I don't know why मैं इतने एलियन तरीके से काम क्यों कर रहा हूँ, इसमें सीरियसली बहुत ज्यादा टाइम लगने वाला है मेरा।
ओके, सो ये फाइनली मैंने कर दिया है। एंड इसमें मुझे लेजिट 2 घंटे से भी ज्यादा का टाइम लगा है। बहुत सारे क्राफ्टिंग टेबल यहाँ पे ऐसे ही प्लेस करे पड़े हैं मैंने, बहुत सारे नहीं बस 2 हैं। ना उससे यहाँ पे एक बहुत बड़ा ULTIMATE TRADING HALL बनने वाला है, जिसका डिजाइन मेरे पास ऑलरेडी है। यस, मेरा डेमो फ्लैट वर्ल्ड अपनी सारी क्रिएशंस में वहीं पे बनाता हूँ, then he मैं रिस्क लेके सर्वाइवल में करता हूँ वो चीज। सो let's go उस दुनिया में। हाय, सो ये है मेरा डेमो वर्ल्ड। वो पीछे वाला राजमहल तुम लोगों को याद होगा, यहीं पे बनाया था मैंने पहले। तो क्या तुम लोग रेडी हो मेरे खुद के बनाए हुए ट्रेडिंग हॉल को देखने के लिए? Now see, ये पूरा मैंने बनाया है। कैसा लगा तुम लोगों को टिप्पणी करके बताओ मुझे कैसा है ये। तो उसी ट्रेडिंग हॉल को मैं यहाँ पे बनाने वाला हूँ। तो यहाँ पे इसका एक कोना होगा। ओके, now मेरे को इसके साइड में 3 ब्लॉक्स डिग करने हैं। डन। Now मैं इसके अंदर कोबल स्टोन भर दूंगा एंड ये भी हो गया। सो या अभी जस्ट मैं सिंपल मार्किंग कर रहा हूँ। नाउ मेरे को ये मिडल वाला ब्लॉक तोड़ना है एंड अगेन मार्किंग के लिए कोबल स्टोन लगा रहा हूँ मैं। नाउ इस कोबल स्टोन को मिला के आगे तक 15 ब्लॉक्स तक मुझे कोबल स्टोन लगाना है। ओके, सो 15 ब्लॉक हो चुके हैं। Now marking के लिए कोबल स्टोन डाल देता हूँ उसमें। डन। Now अभी के लिए इसके अंदर डर्ट भर रहा हूँ मैं, परफेक्ट बनाना है भाई। नाउ इस डर्ट के आगे 3 ब्लॉक और डिग करने हैं, फिर से इसके अंदर कोबल स्टोन, कोबल स्टोन के आगे फिर से 3 ब्लॉक एंड then middle में 15 कोबल स्टोन एंड इसको सेम मैंने डर्ट से भर दिया है। ओके, अभी ये कुछ ऐसा दिख रहा है। नाउ इसके आगे फिर से 3 ब्लॉक, इसमें भी कोबल स्टोन, लास्ट में एक ब्लॉक डिग एंड यस, एक साइड का काम हो चुका है। Now wait, पहले मैं सो के आता हूँ। ओके, सो जैसा मैंने एक साइड किया है ऐसा मुझे चारों कोनों में करना है। ओके, 2 साइड का हो चुका है। सारा करके मिलता हूँ तुम लोगों से चारों एंगल की मार्किंग करने के बाद। सी, मैंने ऑफ कैमरा सारा कर लिया है। नाउ मेरे को चाहिए अपना मटेरियल, जो भी लकड़ी मैंने काटी थी। अभी रियल बिल्ड स्टार्ट होगा मेरा। तो बर्च एंड स्प्रूस तो बहुत सारे हैं मेरे पास एंड ओक लॉग तो इनसे भी ज्यादा है। इनका जायंट ऑटोमेटिक फार्म जो है। तो सबसे पहले मेरे को चाहिए ओक लॉग, जिसको 15 ब्लॉक वाले कोबल स्टोन के एरिया में ऐसे लगा देना है दोनों साइड, एक एक ब्लॉक का गैप होगा एंड इनको 15 ब्लॉक्स आगे तक कर देना है मेरे को। ओके, एंड इस साइड भी लगा देता हूँ सेम एंड ये डन। Now मेरे को इन ओक लॉग्स के ऊपर 3-3 लॉग्स और लगाने हैं। ओके, ये भी हो गया। पहले सो के आ जाता हूँ मैं, इतनी बारिश हो रही है। अबे कितने सारे मॉब हैं। ये क्या मेरा बेड, पानी के ऊपर सोऊंगा। फाइनली अब ये बारिश रुकेगी। Now let's go construction site पे। अबे अच्छा, तो एडन नगर में इतना आएगा। I am back on my work again. Now बचा हुआ काम करते हैं। जहाँ जहाँ पे मैंने कोबल स्टोन 15 ब्लॉक किए हैं वहाँ पे सेम करना है। तो हाँ, लॉग्स का काम मेरा हो चुका है। बहुत जल्दी रात हो जाती है भाई, नुकसान। अबे मैं एक क्रीपर के बारे में बात कर ही रहा था, ये पीछे से भी आ गया। नाइस, मरते मरते बचाऊं भाई। इन गड्ढों को फिल कर देता हूँ पहले, इसलिए क्रीपर बुरे लगते हैं मुझे। बाय the way, अभी मेरे को बर्च प्लैंक्स एंड स्टेयर्स चाहिए। ओके, प्लैंक्स भी रेडी हैं। नाउ यहाँ पे मुझे टॉप पे एक प्लैंक लगाना है एंड उसके नीचे एक स्टेयर जाएगी।
ओके सो इस वाले में मैंने कर दिया है। Now same ऐसा ही सबके अंदर लगाना है। मैंने लगा दिया है सबके अंदर। ओ वेट, मुझे कोनों पे भी लगाना था। 1 2 3 4, मैं सारे कोनों में ऐसे करके आता हूँ। एंड ये पूरा हो गया। अभी मुझे शायद स्टोन ब्रिक्स के लिए या 4 स्टोन चाहिए। सो ये गया फर्नेस एंड ये ले भाई पक जा जल्दी। एंड वेट, मैंने एक और गलती कर दी है। यहाँ पे तो मेरा गेट होने वाला है ना, मैंने यहाँ भी पिलर लगा दिया। लोल। Now let's see मेरा स्टोन। अबे मैंने लॉग रख दिए थे क्या? इससे अच्छा इनके प्लैंक बना के रख देता हूँ ना। लॉग से 4 गुना ज्यादा चलेंगे एज अ फ्यूल। सो मिलता हूँ तुम लोगों से स्टोन ब्रिक्स बनाने के बाद। स्टोन ब्रिक्स का मेरे को स्लैब बनाना है, then slab से बनेगा ये जो कि मेरे को चाहिए था। तो मैंने 9 बना लिए हैं, थोड़ी सी बर्च की स्टेयर्स भी चाहिए होंगी। Let's go. Now यहाँ पे जाएगी एक स्टेयर, बीच में ये वाली स्टोन की ब्रिक्स, सेम करना है इस तरफ। नाउ जैसे इन दोनों पे किया है हर तरफ करना है मेरे को। सो या मैंने हर तरफ लगा दिया है। ना अभी मेरे को स्प्रूस के स्लैब चाहिए। ओके, इन स्लैब्स को मुझे लॉग्स के ऊपर लगाना है, just like this. And yes, सबके ऊपर मैंने स्लैब लगा दी है। सो अभी मेरे को यहाँ पे 1 2 फेंस लगाने हैं एंड नीचे की तरफ जाएगी बर्च की स्टेयर्स। डन। Now same ऐसे ही फेंस लगाने हैं इसके ऊपर। सी, ये अच्छा दिखना स्टार्ट हो गया है। Now just मेरे को हर एक आउटर साइड में इसको ऐसे ही कर देना है। ओके, इधर का भी हो गया। सो के आता हूँ मैं। सो या मैंने हर एक साइड में फेंस को लगा दिया है आउटर साइड में। अभी इसका लुक अच्छा लगने लग गया है। तो अभी मेरे को चाहिए स्टोन ब्रिक्स एंड इनको लगाना है फेंस के ऊपर। सो साइडों में स्टोन ब्रिक्स भी लगा दिए मैंने। नाउ मुझे थोड़ी सी और स्प्रूस स्लैब चाहिए एंड इनसे विलेजर की शेल्स का छत बनाना है। डन। Now मैं ऐसा हर साइड में करके मिलता हूँ तुम लोगों से। ओके सो अभी सारे विलेजर्स बारिश से सेफ रहेंगे। एंड या इन कोनों वाले पिलर्स के ऊपर भी ऐसे लगाना है मुझे। एंड ये गए मेरे फैंस। यस, अभी सही लग रहा है ये। एंड ये हो गया मेरे सारे कोनों के ऊपर। ये वाला प्लैंक ना मैंने गलत लगाया है, यहाँ पे नहीं आएगा, इसकी जगह आएगी chiseled stone bricks. And then same इस तरफ कर देना है। नाउ इसके ऊपर की भी शेप बना देता हूँ मैं। नाइस, अभी देखो कितना अच्छा लग रहा है ये। ऐसा सारी तरफ करके मिलता हूँ तुम लोगों से। ओके सो ये भी हो चुका है। So now I need glasses. Sand है भी मेरे पास? ओ या है। तो सबसे पहले इनको पका के ग्लासेस बनाने हैं मुझे। स्टोन भी मिल गए हैं मुझे। खैर अभी मुझे ग्लास बनाने हैं थोड़ी सी जल्दी देर बाद। अभी तक तो बहुत हो जानी चाहिए, या 19 है। वेट, बोन मिल से व्हाइट डाई या बन जाता है। Let's go. And चारों तरफ जाएंगे ग्लास। ओके, थोड़े से और ग्लास चाहिए मुझे। एंड ये गए मेरे 32 व्हाइट स्टेन्ड ग्लास। चलो लगाते हैं इनको इनकी जगह। Now in glasses को मुझे ऐसे यहाँ पे कोनों में लगा देना है। ओके, 6 यहाँ पे लगेंगे एंड 6 इस तरफ लगेंगे। डन। Now थोड़ी देर बाद मिलता हूँ हर जगह लगा के। आह, ग्लास खत्म हो गए मेरे। फर्नेस में पकड़े होंगे। ये बन गए 8। सो मेरे ग्लास भी लग गए हैं। नाउ मेरे को बहुत सारे व्हाइट डाई चाहिए। एंड ये गए मेरे 26 या 26 हो गए हैं। अभी तो वैसे ये भी कम है, मुझे बहुत सारे चाहिए। वेट, इनको शायद मुझे डर्ट लगा के लगाना पड़ेगा। यस, एंड then glass जाएगा इसके ऊपर।
बस इतने ही ग्लास थे मेरे पास ना, नीचे की डर्ट का तो कुछ काम ही नहीं है, इसको भी हटा दिया। ओके एंड वेट, मेरे को ये वाले पत्थर और चाहिए एंड इस वाले स्टोन को यहाँ पे साइड में लगा के ऐसे बंद करना है। सी कितना अच्छा लुक आ रहा है। वेट, एक और स्टोन को ना मैं यहाँ पे लगा देता हूँ दो ब्लॉक के मिडल में, अभी ये और भी अच्छा लग रहा है। रुको, साइड में स्पेस रह गई है, मैं यहाँ पर ये यूज कर सकता हूँ। ओके अभी ये कितना अच्छा लग रहा है। सी अभी सेम ऐसा ही मुझे हर एक साइड करना है। सारे कोनों में लगाने के बाद मिलता हूँ तुम लोगों से। मैंने शवल बना लिया, मुझे सैंड लेने जाना है। Let's go. तुम लोगों को पता ही होगा एडन नगर में कहाँ है सैंड की फैक्ट्री। सी पूरी फैक्ट्री है भाई, कुछ ज्यादा ही सैंड लेके आ गया मैं। तो जल्दी से अब मुझे ग्लास चाहिए because roof पे मैंने सिर्फ एक साइड में ग्लास लगाए हैं। ओके सो ये गए सफेद वाले ग्लास, इधर वाले के ऊपर लगाते हैं। चलो तो या मैं इन ग्लासों को हर जगह लगा के मिलता हूँ तुम लोगों से। Now see मैंने व्हाइट स्टेन्ड ग्लास लगा दिए हैं। अबे कर क्या रहे हो मेरे एरिया में? पता नहीं कहाँ कहाँ से आ जाते हैं। अभी मैं अपना स्लैब का काम कर लेता हूँ। तो नाउ मेरे को स्प्रूस लॉक को ऐसे लगाना है एंड सी मैंने पूरे में लगा दिया है। ओए ऊपर चलो वापस। तो नाउ मैं इसका मेन छत बना रहा हूँ। नाउ मेरे को इसको ऐसे जोड़ते जाना है। ओके सो ये वाली लेयर भी हो गई है। सो now मुझे इसके एक लेयर और ऊपर जाना है एंड इसको मैं थोड़ा चौड़ा रखूंगा इस बार। Now simple इस लेयर को भी पूरे में फैला देना है चारों तरफ। सो ये वाली लेयर भी डन। वेट, मैं एक चीज करना भूल गया था, ये जो विलेजर्स के चैम्बर्स हैं इनको सेपरेट करना है फेंस लगा के। सो ऐसे इनको लॉक्स के पीछे लगाना है। वेट, ये मार्किंग वाली तोड़ देता हूँ, उनका कोई काम नहीं है अब। एंड या अंदर के लॉग पिलर्स को मैं ऐसे कर रहा हूँ, देखने में ज्यादा अच्छे लगेंगे। एंड ऊपर एक ब्लॉक छोड़ रहा हूँ, बढ़िया पैटर्न बनेगा। Now see मैंने सारे कर दिए हैं। अभी इंटीरियर का लुक सही आ रहा है। नाउ मैं छत का काम बीच में छोड़ के आ गया था, उसको करते हैं। Let's go. Now अभी मेरे को कोनों पे ऐसे एक एक स्लैब लगाने हैं। ओके एंड सबके ऊपर एक एक फेंस लग गया है। नाउ छत को अच्छा बनाना है इसलिए फेंस के ऊपर एक और स्लैब हो गया। सी ये ऐसा लग रहा है अभी, इसको भी डबल कर देता हूँ अंदर से। हाँ नाउ मेरे को यहाँ पे 1 2 3 4 स्लैब्स लगाने हैं एंड सेम हर साइड में कर देना है। ओके सी ऐसा लग रहा है ना, मुझे ऐसे ही रिपीट करते जाना है एंड ये सेम बन गया इसके ऊपर। 5 मिनट बाद मिलता हूँ छत कंप्लीट करने के बाद। ओके एक ब्लॉक जाएगा यहाँ पे, एक यहाँ पे जाएगा, एक यहाँ पे, एक यहाँ पे एंड या ये मेरा बन चुका है, इसको तोड़ देता हूँ। ओह फाइनली सो आधा नहीं 90% बन चुका है। इसके गेट का काम और कर देता हूँ। पहले इनको मिलाना है मुझे ऐसे, then कुछ स्टोन की ब्रिक। इसका एंट्रेंस अच्छा लग रहा है क्या? नहीं, अभी भी मुझे इतना अच्छा नहीं लग रहा। मैं यहाँ स्लैब की जगह फेंस लगाऊंगा, अभी थोड़ा सही लग रहा है। ना यहाँ पे एक पिलर लगा देता हूँ। सी कितना अच्छा लग रहा है। वेट यहाँ और अच्छा लग सकता है। स्टेयर्स यहाँ पे I guess सही लगेगी। कितना ज्यादा क्रिएटिव हूँ भाई। नो trading hall का सबसे मेन सामान विलेजर्स के काम करने के लिए लेक्टर्न बनानी है मुझे। तो मेरे को शुगर केन चाहिए होगा पेपर बनाने के लिए। ओ शुगर केन तो बहुत सारा है मेरे पास। अभी मेरे को इससे पेपर्स, पेपर से बुक, बुक प्लस प्लैंक से book shelf and book shelf plus slab से लेक्टर्न, सब याद है मुझे। तो मेरे कागज तैयार है। अबे मेरे को लेदर ढूंढनी पड़ेगी। 3 बुक से बनता है भाई बुक शेल्फ। भाई कहीं ना कहीं तो लेदर, या यहाँ पे 3 है। थोड़ी बहुत लेदर मेरे काउ फार्म में होगी। Let me check.
या सी 6 लेदर है। तो ये गई मेरी books, book shelf and I guess 3 या 3 लेक्टर्न बने हैं बस। इतनी मेहनत कर रहा हूँ इनसे देखा के एक स्टैक नहीं दिया जाता। सो या मैंने 3 को लगा दिया है। ना इसके पीछे से यहाँ से मैं इनके अंदर विलेजर डालूंगा, then अच्छे से मजदूरी कर पाएंगे वो। अभी मेरे को लेदर चाहिए होंगी। सी वहाँ पे एक हॉर्स है। अब तो बहुत लेदर है भाई, सोने के बाद करूंगा आगे का काम। सो ये गई मेरी और बुक्स, पेपर कम पड़ गई मेरे, खैर गन्ना तो बहुत है मेरे पास। तो रेडी है मेरे बहुत सारे लेक्टर्न्स। बस अभी मैं सोच रहा हूँ दूसरा प्रोफेशन लगाऊं इनके लिए, लाइक फ्लैचिंग टेबल ठीक रहेगा, जिसके लिए मेरे को बहुत सारे फ्लिंट चाहिए। भाई एडन नगर की कूपर रिवर में बहुत सारा फ्लिंट है। सी इनको बार बार प्लेस कर करके बहुत सारा फ्लिंट निकाल लूंगा मैं। ओके ये एरिया मैंने खाली कर दिया है। तो अभी तक तो मेरे को बस 9 फ्लिंट मिले हैं। पास क्यों आ रहा है ब्रो? ना मैं ग्रेवल को बार बार प्लेस कर करके बहुत सारा फ्लिंट निकाल लूंगा। भाई ये एडन नगर का देखो कैसे विकास हो रहा है, इतनी ऊंचाई से पहली बार देख रहा हूँ मैं। सो अभी मेरे 8 फ्लैचिंग टेबल बन गए हैं, इनको भी ऐसे ही प्लेस कर देता हूँ। इस बार बहुत सारे बन जाएंगे। ओके सो या मैंने हर एक चैम्बर के अंदर उसका प्रोफेशन लगा दिया है। ना मेरे को चाहिए ब्लू वाले ग्लास, ये जो बीच में यहाँ पे जगह बच गई है यहाँ पे लगाने हैं मुझे। फर्स्ट थिंग कंप्लीट हो चुकी है। ये पूरा करने के बाद मिलता हूँ तुम लोगों से। Okay done. Now villagers को ट्रांसपोर्ट भी करना है मेरे को। सबसे बोरिंग काम तो यही होने वाला है। मैंने 56 विलेजर्स का ऑर्डर दिया था, कम हुए तो एडवांस के अलावा और नहीं देने वाला। वेट, मेरे को ना एक अंडरग्राउंड रेल सिस्टम बनाना पड़ेगा इतने सारे विलेजर्स को ट्रांसपोर्ट करने के लिए। बहुत सारी रेल्स भी लगने वाली है। वेट, पहले ना यहाँ पे एक एरिया बना लेता हूँ मैं। अभी पहले विलेजर्स को इसके अंदर कैद करूंगा। भाई विलेजर्स तो बहुत सारे हैं, तो मैं पहले अंडरग्राउंड रास्ता बना लेता हूँ। Let's see मैं कहाँ तक हूँ। ओ या अभी मेरे को बस सीधा जाना है। ओके सी मैं इस वाले केज में पहुंच चुका हूँ। यहाँ पे ही तो लाना है विलेजर्स को। एंड सी ये लोग सुरंग के अंदर फैल भी गए हैं। सो ये जो पहले मैंने ऐसी लगा दी थी इनको तोड़ता हूँ। एंड ये लगेंगे मेरे अंडरग्राउंड रास्ते में। अबे बैठ इसके अंदर। ओके now इसका किडनैप हो चुका है। आगे चल भाई। ओके आ गया ये। नाउ टूट जा टूट जा टूट जा। ओके ओ भागने की कोशिश कर रहा है। वेल इनको पता होना चाहिए मैं इनसे ज्यादा प्रो हूँ। देखा कैसे करते हैं, अब ऐसे मत करियो। सारे विलेजर्स पहुंचाने के बाद मिलता हूँ तुम लोगों से सबसे ज्यादा देर बाद। सो अभी मेरे को इन सारे विलेजर्स को यहाँ से निकाल के ट्रेडिंग हॉल में पहुंचाना है। वेल ये करने के लिए भी मेरे पास एक आइडिया है। तो ये सीढ़ी है पहले विलेजर को लाने के लिए। पहले इस एरिया को अच्छे से बंद कर देता हूँ सो that ये भाग ना पाए। नाउ मैं डर्ट तोड़ रहा हूँ। Let's see कौन पहले चैम्बर में जाएगा। अबे आना, टॉफी दूंगा। मुझे क्या देख रहे हो, ऊपर जाना है क्या? पीछे से धक्का देना पड़ेगा इन लोगों को। ओ एक चला गया। यस जा अपने चैम्बर में। ओके एंड ये हो गया बेचारा ट्रैप। अब ये मेरा मजदूर बन चुका है। ना दूसरे शेल के लिए जगह बनानी है। ओए भागेगा, चल अभी जा अपने चैम्बर में। डन। अब ये भी मेरा कर्मचारी है। तो यार इसी तरीके से मैं रास्ते बना बना के इन सबको पहुंचाने वाला हूँ। चलो अब तुम लोग आगे वाले चैम्बर में जाओ। तो यार मिलता हूँ तुम लोगों से थोड़ी बहुत देर बाद। तो यार hello guys, I am back. सारे विलेजर्स को उनके चैम्बर्स में डाल दिया है एंड अभी भी मेरे 5 चैम्बर्स खाली हैं। 5 विलेजर्स कम थे भाई, और खाना देना पड़ेगा इन लोगों को। ये लो तुम्हारा आज का खाना। वेल जहाँ जहाँ मैंने डर्ट लगाई है वहां पे मैं स्टेयर्स लगाने वाला हूँ। ये थोड़ा ये लग गई, नाइस।
स्टेयर्स की कमी है, ओके। एंड then मेरे को यहाँ पे बीच में ग्लास पेन लगाने हैं। अभी इन लोगों की विंडो बन जाएगी, ये बाहर का नज़ारा भी देख सकते हैं। ओके, मैंने सब में कर दिया है। नाउ ये सारी फालतू की डर्ट भी तोड़ देता हूँ। इस वाले स्टोन को यहाँ लगा दो तो सही लग रहे हैं ना। फ्लोरिंग के लिए बहुत सारे बना के लाने पड़ेंगे मेरे को। बाय the way पहले तो कोबल स्टोन ही माइन करना पड़ेगा। एक स्टैक गया इस फर्नेस के अंदर और एक स्टैक को इसके अंदर डाल देता हूँ। नाउ इनका बनेगा स्टोन, स्टोन से वो सब बनाना है। मिलता हूँ थोड़ी देर बाद। I am back guys and see अभी कितना अच्छा लग रहा है। नाइस। Now मैं यूज करूंगा स्टोन ब्रिक्स का। वेट, इसको ना ऐसे कर देता हूँ, अभी वो ज़्यादा सही लग रहा है ये। एंड ये हो गया हर साइड का। फ्लोरिंग करने के बाद मिलता हूँ। सो या सी साइडों में मैंने पानी डाल दिया है। 99.9% कंप्लीटेड। Now just entrance पे मेरे को स्टेयर्स लगानी है। सो या फाइनली मेरा पूरा ट्रेडिंग हॉल बन चुका है। जस्ट इसके अंदर लाइटनिंग की जरूरत है। सो ये गए मेरे टॉर्चेस एंड ये नगेट्स एंड मेरी बहुत सारी लैंटर्न रेडी है। सो या फाइनली मेरा ट्रेडिंग हॉल रेडी है। एंड क्या, अबे इतने सारे क्रीपर, शिट, मेरा हॉल तो बच गया लेकिन चेस्ट उड़ा दी इन लोगों ने। चल बहुत धमाके कर दिए इन लोगों ने। इन फेंस को हटा के यहाँ पे लैंटर्न ही लगा देता हूँ, सही लगेगी। अभी देखो कितना अच्छा लग रहा है ये। एंड सी शेडर्स के साथ कितना क्रिएटिव हूँ भाई मैं। इंटीरियर भी देखो कितना अच्छा लग रहा है इसका। सो या आज की वीडियो में इतना ही। I hope you guys like it. And अभी तुम लोग मेरा Discord server join and Insta पे फॉलो कर लो, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। एंड सब्सक्राइब भी कर लो, ये चैनल अच्छा है।